हेलो गाइस, आप सभी लोग को फिर से MG Family Kitchen में स्वागत है। गाइस, आज मैं गेहूं के आटे की Barfi की रेसिपी शेयर करूंगी और आज की रेसिपी बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। अचानक घर पर कोई मेहमान आए तो या आपको Barfi खाने का मन हो तो किस तरह से आप लोग गेहूं के आटे की Barfi बनाकर खा सकते हैं, इस रेसिपी पर देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया था। यहाँ पर मैंने एक कटोरी गेहूं का आटा को डाल दिया है। अभी इसको कम आंच में पाँच से छः मिनट अच्छी तरह से भूनना है। जब तक इसका कच्चापन नहीं चला जाता तब तक इसको भूनते रहना चाहिए। गाइस देख सकते हैं इस तरह से मैंने इसको भून रही हूँ, यानी भून चुकी हूँ। इसको मैंने छः से सात मिनट अच्छी तरह से भून लिया है। अभी मैं इसको प्लेट पर रख दूँगी और उसी कढ़ाई को फिर से गर्म होने के लिए रख दिया है। और यहाँ पर मैंने ग्रेट किया हुआ एक कटोरी ताज़ा नारियल लिया है, देख सकते हैं गाइस। अभी मैं इसको भी कढ़ाई पर रख दूंगी और इसको भी पाँच से छः मिनट अच्छी तरह से भूनना है। और इस तरह से भूनने से नारियल से बहुत ही टेस्टी खुशबू आता है। और ऐसे देखिए पाँच से चार से पाँच मिनट हो चुका था और उसी पर मैंने डाल दिया है गेहूं का आटा जो मैंने फ्राई करके रखा था। इसको दोनों चीज़ों को भी, भी मैं अच्छी तरह से तीन चार मिनट अच्छी तरह से इसको भूनूंगी। और उसके बाद यहाँ पर मैं डालूँगी दो स्पून घी। घी घी डालने से मिठाई वगैरह में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। अगर आपके पास नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पर मैंने एक कटोरी शक्कर डाल दिया है। आपको जितना मीठा पसंद है उतना डाल सकते हैं। चीनी डालने के बाद इसको भी मैं चार से पाँच मिनट भूनना है और चीनी पिघलने तक इसी तरह से मैं भूनूंगी। और देख सकते हैं लगभग तो चीनी भी पिघल चुका है गाइस, देख सकते हैं। और यहाँ पर मैंने एक ग्लास दूध लिया है। अभी मैं थोड़ा थोड़ा डाल के इसको चलाते रहूँगी। ये देखिए गाइस, इस तरह से मैंने चला लिया है। अभी ये डो जैसा बन के तैयार हो जाता है गाइस। अच्छी तरह से इसको बना चलाते रहना चाहिए और इस तरह से बनाते रहने, गुठलियाँ नहीं पड़ना चाहिए। और यहाँ पर मैंने खुशबू के डालने लिए डाला है इलायची पाउडर। और ये देखिए हमारा डो जैसा बन के तैयार हो चुका है। इसको मैं रख लूँगी साइड पर। प्लेट पर मैंने घी लगा लिया है ताकि हमारा ये Barfi बनाते समय ना चिपके। और देखिए इस डो को मैंने डाल दिया है प्लेट पर, देख सकते हैं ये। और थोड़ा सा मैंने कलछी पर भी घी लगा लिया ताकि ये ना चिपके। अभी मैं इसको इस तरह से दबा दूंगी और इसको स्क्वायर शेप में बनाना है। ये देख सकते हैं चारों ओर से इस तरह से दबा दिया है। ये हमारा स्क्वायर शेप में बन चुका है। यहाँ पर मैंने मूंगफली ऊपर से डाल दिया है। आपको जो भी ड्राई फ्रूट पसंद है वो डाल सकते हैं। अभी यहाँ पर मैंने ग्रेट किया हुआ थोड़ा सा नारियल ऊपर से डाल दूँगी, ये देखिए। और इसको थोड़ा सा प्रेस करना है। ये देख सकते हैं इस तरह से मैंने इसको प्रेस कर लिया है। ये देखिए इस तरह से। अभी मैं इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दूंगी।
ये देखिए गाइस, ये ठंडा हो चुका है। अभी नाइफ से इस तरह से स्क्वायर शेप में इसको मैं कट करूँगी। इस तरह से बनाया हुआ गेहूं का आटा की Barfi बहुत ही बढ़िया लगता है और टेस्टी भी होता है। अचानक कोई घर पर मेहमान आए तो आप लोग इस तरह से झटपट गेहूं के आटे की Barfi बनाकर दे सकते हैं। और ये देखिए गाइस, ये हमारा गेहूं का आटा का Barfi बनके तैयार हो चुका है। आपको जब भी मीठा खाने का मन हो या गेहूं का आटा का Barfi खाने का मन तो इस तरह से कम सामान और कम खर्च में आप लोग घर पर ही बनाकर खा सकते हैं। और ये देखिए गाइस, इस तरह से ही मैंने सारे गेहूं का आटा का Barfi बना के तैयार कर लिया है गाइस। आशा करती हूँ आज की रेसिपी आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा और पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और फिर मिलूँगी एक नए वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए thank you, bye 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 guys.